तो हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में आ, क्लास टेंथ के मेंसुरेशन के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखेंगे, जिसमें आपको सबसे पहले महत्वपूर्ण सूत्र दिए गए हैं जिसको आप भली भांति याद कर लेंगे, जिसमें त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल का सूत्र है पाई आर स्क्वायर थीटा बटा 360 डिग्री। वृत्त की परिधि का सूत्र है टू पाई आर, वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, चतुर्थांश का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर बटा फोर, साथ ही साथ वलय का क्षेत्रफल pi capital R square minus small R square. तो पहला क्वेश्चन, वृत्त की परिधि ज्ञात करें यदि त्रिज्या दिया गया है। तो हमने क्वेश्चन नंबर सी को बनाया है, वृत्त की परिधि निकालना है अगर त्रिज्या 14 सेंटीमीटर है तो परिधि का फॉर्मूला टू पाई आर होता है, तो टू इंटू पाई का वैल्यू बाईस बटा सात और आर के जगह पर हमने 14 सेंटीमीटर को डाला, तो जब 7 से 14 सेंटीमीटर को हम लोग काटेंगे तो कितने बार में कट जाएंगे, दो बार में, तो हमारे पास जो वैल्यू बचे उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो 88 सेंटीमीटर होगा। इसी प्रकार आप क्वेश्चन बचे हुए क्वेश्चन को बना लेंगे। क्वेश्चन नंबर दो है, वृत्त का क्षेत्रफल निकाले यदि त्रिज्या दिए गए हों। तो वृत्त के, के अति हमने क्वेश्चन नंबर बी बनाया है, जिसमें बी में रेडियस 2.1 सेंटीमीटर दिया गया है। क्षेत्रफल का फॉर्मूला था पाई आर स्क्वायर, पाई का वैल्यू बाईस बटा सात, आर का वैल्यू 2.1 सेंटीमीटर का square, twenty two by seven, R square का वैल्यू 2.1 सेंटीमीटर का स्क्वायर दिया है। तो बात आता है कि 2.1 सेंटीमीटर गुने 2.1 सेंटीमीटर, तो जब 7 से हम 2.1 सेंटीमीटर को कैंसिल आउट करेंगे तो 0.3 सेंटीमीटर बार में कटेगा। हमारे पास जो वैल्यू आ गए उसको जब आप मल्टीप्लाई कर लोगे तो आपके पास 13.86 जो है रिजल्ट होगा। ठीक है, चलिए हम लोग अगले क्वेश्चन, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालना है, जिसमें आपको दो वैल्यू are का और थीटा का दिया गया है। आर और थीटा दिए गए जाएंगे तो हम त्रिज्यखंड का फॉर्मूला यूज करके हम त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का formula pi R square theta बटा तीन सौ साठ डिग्री होता है। हमने यहाँ पर फॉर्मूला पहले ही पढ़ लिया है जैसा कि दिया गया है। ओके, तो आर का वैल्यू सेवन सेंटीमीटर, थीटा का वैल्यू 90 डिग्री है, तो बाईस बटा सात पाई का वैल्यू आर स्क्वायर, तो सेवन सेंटीमीटर का स्क्वायर यानी seven into seven seven centimetre square, theta की जगह पर 90 डिग्री तो 90 बाई थ्री हंड्रेड सिक्सटी। ठीक है, अब हम लोग यहाँ 90 से थ्री हंड्रेड सिक्सटी को काटेंगे तो फोर टाइम्स में कटा, और ये फोर से फोर को टू से काटेंगे तो टू टाइम्स और ट्वेंटी टू काटेंगे तो इलेवन टाइम्स, तो सेवन से सेवन कट गया, तो जो हमारे पास रिमेनिंग वैल्यू है उस सभी को मल्टीप्लाई करेंगे तो seventy seven by two centimetre square हमारे आंसर होंगे। अगले प्रश्न है, चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकाले यदि रेडियस दिया गया है। तो मेरे प्यारे बच्चों, इस क्वेश्चन को आप फार्मूला, सिंपल फार्मूला लिखकर जो चतुर्थांश का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर थीटा बने पाई आर स्क्वायर बटा फोर होता है, आप उस फार्मूला को लिखकर बना लोगे। और साथ ही साथ वलय का क्षेत्रफल निकाले यदि ये क्वेश्चन दिए गए हैं। चलिए हम दोनों क्वेश्चन को फोर और फाइव नंबर के एक एक क्वेश्चन को मैं आपको बनाकर बताता हूं। जैसे चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकालना है तो आर का वैल्यू आपको दिया रहेगा सेवन सेंटीमीटर। और मान लीजिए कि आपको चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकालना है तो सबसे पहले आपको क्षेत्रफल का फॉर्मूला ही लिखने होंगे। चतुर्थांश का क्षेत्रफल का फॉर्मूला फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर बटा फोर। आप या तो इसको लिख सकते हो one by four pi r square. हम लिख लेते हैं वन बाई फोर, पाई के जगह पर आप बाईस बटा सात लिखोगे, आर के जगह पर सेवन सेंटीमीटर स्क्वायर है तो इसको हम दो बार गुना के रूप में लिखेंगे, seven centimetre into seven centimetre. Seven seven cancel, four को टू से कैंसिल करेंगे तो टू बार, और ट्वेंटी टू करेंगे तो इलेवन बार, इलेवन को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो seventy seven centimetre square by two. ये आपको चतुर्थांश के क्षेत्रफल ज्ञात हो गया। तो आप इसी प्रकार क्वेश्चन में जितने भी थ्री नंबर क्वेश्चन में, मैंने फोर नंबर क्वेश्चन में आपको चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकालना है तो आप इस प्रकार से चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। चलिए हम लोग अगर बात करेंगे वलय के क्षेत्रफल का, तो जिसमें कैपिटल आर का वैल्यू आपको गिवन है, मान के चलिए दस सेंटीमीटर और स्मॉल are का वैल्यू दिया हुआ है पाँच सेंटीमीटर। इस स्थिति में आपको निकालना है चतुर्थांश का क्षेत्रफल। तो आप चतुर्थांश के क्षेत्रफल का फॉर्मूला, माने सॉरी चतुर्थांश का क्षेत्रफल नहीं, आप वलय का क्षेत्रफल निकालना है तो वलय के क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है pi capital R square minus small r square. Pi के जगह पर बाईस बटा सात लिखेंगे, कैपिटल आर के जगह दस सेंटीमीटर लिखेंगे, दस सेंटीमीटर का स्क्वायर माइनस स्मॉल are के जगह पर फाइव सेंटीमीटर का होल स्क्वायर। ये हम फॉर्मूला यूज करेंगे। ट्वेंटी टू बाई सेवन, दस सेंटीमीटर का स्क्वायर सौ centimetre square minus twenty five centimetre square. Twenty two by seven, सौ में से ट्वेंटी फाइव को जब सब्सट्रैक्ट करोगे तो सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर। तो बात आता है कि twenty two, twenty two by seven, अब इसको आप सेवेंटी फाइव को ट्वेंटी टू से मल्टीप्लाई करके न्यूमरेटर में डाल लोगे और बाई में पहले से सेवन है, सेंटीमीटर स्क्वायर लिख लोगे। इस प्रकार से आप वलय के क्षेत्रफल को निकाल लेना। ओके, तो आज के लिए इतना ही, फिर हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।